दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि Zerodha Coin में आप किस तरीके से अपनी SIP में emandate कर सकते हैं। तो जो भी लोग मेरे चैनल को पहले से फॉलो कर रहे होंगे और मेरे पहले के वीडियोस देखे होंगे तो उन वीडियोस से ये वीडियो अलग है, क्योंकि पहले के जो वीडियोस थे वहाँ पर मैंने बता रखा था, जब भी SIP वाला मैंने वीडियो बनाया था तो वहाँ पर मैंने आपको बता रखा था कि आपको अपनी SIP अमाउंट का मैनुअली पेमेंट करना पड़ता है। जिस तारीख को आपकी SIP डेट होती है उस तारीख को, या फिर वहाँ से लेकर के पाँच दिन आपको मिलते थे अपनी SIP का अमाउंट पे करने के लिए। तो इसमें लोगों को काफ़ी दिक्कतें आ रही थी और जिसके बारे में लोग चाह रहे थे कि उनका जो SIP अमाउंट होता है वो डायरेक्ट उनके बैंक से कट जाया करे। तो अब ये सुविधा Zerodha की ओर से कह लीजिए या फिर zerodha Coin की ओर से कह लीजिए, हमें उपलब्ध करवा दी गई है। तो वीडियो में अभी हम लोग आगे देखेंगे पूरा डिटेल में और emandate को समझेंगे भी कि किस तरीके से उसको हम लोग कर पाएंगे। तो जो भी लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और हम अपना जो zerodha Coin का मोबाइल ऐप है इसको ओपन कर लेते हैं। चलिए, लॉगिन होने के बाद में आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि ये नया अकाउंट है, तो यहाँ पर कोई भी किसी भी तरीके का इन्वेस्टमेंट नहीं है, सब यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो है। तो अब emandate का जो ऑप्शन है ये कहाँ पर मिलेगा, वो मिलेगा आपको यहाँ पर जो अकाउंट वाला सेक्शन है यहाँ पर। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद में आपको ये पेमेंट वाले सेक्शन में जाना है। यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपको एक मैंडेट्स का ऑप्शन मिल जाएगा। तो अगर आपको SIP स्टार्ट करनी भी है तो उससे पहले आप अपना जो ये emandate कर लीजिए या मैंडेट कर लीजिए, ये पहले कर लीजिए और करने के बाद जब ये एक्टिवेट हो जाए उसके बाद ही आप SIP करिए और उसके साथ में इस मैंडेट को लिंक कर दीजिए। तो अगर आपको मैंडेट पहले करना है तो वो सिंपली यहाँ से हो जाएगा, लेकिन उससे पहले मुझे लगता है कि थोड़ा सा इसके बारे में हमें जान लेना चाहिए। तो चलिए यहाँ जरा मैंडेट पे हम पहले क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरीके का ऑप्शन आपको दिखेगा। वहाँ पर आपको ये चीज़ नहीं दिखेगा, यहाँ पर जो दिख रहा है ये चीज़ नहीं, अभी इसको ध्यान मत दीजिए। तो यहाँ पर पहले ये क्वेश्चन मार्क बना हुआ है, यहाँ मैं आपको क्लिक करके मैंडेट के बारे में थोड़ा सा डिटेल में बता देता हूँ। चलिए, हमने यहाँ पर क्लिक किया है और ये एक नए पेज पर हमें ले जाएगा। तो जो मोटी-मोटी बातें हैं वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो यहाँ पर इन्होंने बता रखा है कि किस तरीके से हम मैंडेट को क्रिएट करेंगे। तो यहाँ जैसे इन्होंने बता रखा है tap to account, tap to payment, tap on mandates, tap on new mandates, accept the TNC and tap on continue verifying using debit card और नेट बैंकिंग। तो जो मेन चीज़ है यहाँ पर क्या कि आपको अपना जो मैंडेट है उसको वेरीफाई करने के लिए डेबिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग का इस्तेमाल करना पड़ेगा। और जो हमारा पैसा कटेगा वो कट करके जाएगा इंडियन क्लियरिंग कॉरपोरेशन लिमिटेड को, ICCL को, ठीक है। इसके बाद में थोड़ा सा और हम नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर जो इन्होंने बता रखा है कि जब आप मैंडेट करेंगे तो ये एक्टिवेट होने में तीन दिन लग जाएंगे, करीब करीब मान लीजिए कि बहत्तर घंटे के अंदर आपका ये मैंडेट एक्टिवेट हो पाएगा, ठीक है। इसके बाद में और थोड़ा सा नीचे आते हैं तो ये बता रहे हैं कि जो आपकी एग्जिस्टिंग SIPs हैं वहाँ पर भी आप मैंडेट को लिंक कर पाएंगे। यहाँ पर आपको इस सेक्शन में आपको वही सारी चीज़ें बताई गई हैं। और जब नीचे आएंगे तो जो इसमें से मेन चीज़ है वो वहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ। ये वाला पॉइंट देखिए, a single SIP can not be link to multiple mandates. एक से ज़्यादा मैंडेट्स से एक SIP को आप लिंक नहीं कर पाएंगे, लेकिन एक ही मैंडेट से आप मल्टीपल SIPs को लिंक कर पाएंगे। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो आपको बार-बार मैंडेट देने की ज़रूरत नहीं है, आप एक सिंगल मैंडेट देंगे और उससे आप अपनी और भी SIPs को लिंक कर लेंगे। और यहाँ पर जो लास्ट पॉइंट है, अब देखिए पेनल्टी भी पड़ेगी, और ये पेनल्टी कौन लेगा? बैंक लेगा। और अगर आपके जो बैंक है जहाँ से पैसा कट होना है वहाँ पर अगर इनसफिशिएंट बैलेंस रहेगा तो अब पेनल्टी आपको लगेगी। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आपके बैंक में SIP के लिए सफिशिएंट अमाउंट हो। तो चलिए हम यहाँ पर मैंडेट क्रिएट करना सीखते हैं और सिंपली हम यहाँ पर मैंडेट वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर नीचे की ओर आपको भी ऐसा ऑप्शन मिल जाएगा न्यू मैंडेट वाला, यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद में आपका जो नेम होगा वो यहाँ पर शो हो जाएगा, जो Zerodha की आईडी होगी, यूज़र आईडी होगी वो यहाँ पर शो हो जाएगी। और create mandate for ICCL के लिए हम ये मैंडेट क्रिएट कर रहे हैं। यहाँ पर सिंपली जो I accept के बगल में ये बॉक्स बना है इस पर हमें टिक कर देना है। इसके बाद में जो कंटिन्यू वाला ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर देना है। चलिए हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद में हम एक नए पेज पर पहुँच जाएंगे। तो यहाँ पर सारी आपकी जो डिटेल्स होंगी वो यहाँ पर शो होंगी। जैसे यहाँ लिखा है मैक्सिमम अमाउंट एक लाख तक, कहने का मतलब है कि एक लाख तक का जो अमाउंट है उसके लिए आप मैंडेट दे रहे हैं जो कि आपके बैंक से कट हो सकता है। यहाँ पर अगले ऑप्शन में डेबिट फ्रीक्वेंसी दे रखा है as on when present. Debit frequency कहने का मतलब है कि पैसा आपके अकाउंट से तब कटेगा जब जब आपकी SIP की डेट्स रहेगी। पर्पस क्या है? mutual fund पेमेंट के लिए। स्टार्ट डेट यहाँ पर दे रखी है तेरह बारह दो हज़ार बाईस, एंड डेट में अनटिल कैंसिल दे रखा है। यहाँ पर एक यूटिलिटी कोड दे रखा है। उसके बाद में कस्टमर डिटेल्स में यहाँ पर बैंक का नाम है, अकाउंट नंबर है, अकाउंट टाइप में सेविंग है, यहाँ कस्टमर का नेम है और वेरीफाइंग यूजिंग डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग, जिसके द्वारा आप करना चाहें उस ऑप्शन को आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। मेरे केस में मैं डेबिट कार्ड से करना चाहता हूँ और यहाँ पर आपको सिंपली जो बॉक्स बना है यहाँ पर कर देना है, टिक का निशान लगा देना है। उसके बाद में आपको नीचे की ओर आ जाना है। नीचे की ओर आने के बाद में आपको ये सबमिट का बटन मिलेगा, इस पर सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आप एक नए पेज पर पहुंच जाएंगे और यहाँ पर जो डिटेल्स आपसे मांगी जाएंगी वो भर देना है। नीचे की ओर अब आएंगे तो यहाँ पर हमें डेबिट कार्ड नंबर डालना है, यहाँ पर डेबिट कार्ड का जो पिन होगा वो डालना है और यहाँ पर इसकी एक्सपायरी डेट डालनी है। तो चलिए इसको हम डाल लेते हैं। तो दोस्तों सारी डिटेल डालने के बाद में अब सिंपली आपको यहाँ सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। चलिए इसके ऊपर हमने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद में एक ओटीपी आपको प्राप्त होगा और उस ओटीपी को यहाँ पर फिल कर देना है। यहाँ से चलिए हमारे पास आ गया है, इसको हम कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद में यहाँ सिंपली हम इसको पेस्ट कर देते हैं और सिंपली इसको हम वेरीफाई पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे आ गया था कि आपका जो मैंडेट है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो गया है और जो नया पेज ये Zerodha की ओर से खुला है तो यहाँ पर भी लिखा हुआ है your mandate registration request has been submitted, mandate will be activated within 72 hours में। ठीक है, तो इस तरीके से आप भी बहुत ही आसानी से मैंडेट कर सकते हैं। और मैंडेट करने से फ़ायदा यही होगा कि अब आपको बार बार मैनुअली पेमेंट नहीं करना पड़ेगा। सेबी का जो नया नियम आया था उससे सारी हम लोगों की जो व्यवस्था थी वो गड़बड़ा गई थी, क्योंकि जो SIPs हमारी होती थी उनका अमाउंट कट होना होता था, वो हमारे पूल अकाउंट से कट जाता था। हम Zerodha में डीमैट में पैसा डालते थे और वहाँ से हमारी SIP कट हो जाती थी। लेकिन जब सेबी का नया नियम आ गया तो वो सिस्टम ख़त्म हो गया और जो SIPs थी वो हमें मैनुअली पे करना पड़ा था, जिससे लोगों को काफ़ी समस्या का सामना करना पड़ा था। तो अब आप इस तरीके से emandate का ऑप्शन चूज़ करके ऑटोमेटिक मोड पर अपनी SIP को कर सकते हैं। तो अभी चलिए इसको हम थोड़ा सा बैक चले जाते हैं, फिर से ज़रा कॉइन पर जाते हैं और यहाँ पर जब मैंडेट हो जाएगा आप क्रिएट कर देंगे तो प्रोसेसिंग लिख करके आएगा और जब वो एक्टिव हो जाएगा तो एक्टिव यहाँ पर लिख करके आ जाएगा। और इस तरीके के मैंडेट को आप ऑप्शन से जब SIP आप करने जाएंगे या जो आपकी एग्जिस्टिंग SIPs होंगी तो एक्टिव जो मैंडेट रहेगा वो वहाँ शो करेगा और उसको चूज़ करते हुए आप अपनी SIP को Automate कर पाएंगे। तो अभी यहाँ पर थोड़ा एक बार हम रिफ्रेश करते हैं और देखते हैं कि दो मैंडेट आ जाना चाहिए, क्योंकि जो अभी मैं आपको दिखा रहा था वो पुराना वाला है।
कल मैं उसको ट्राई कर रहा था तो वो आधा अधूरा ही रह गया था। तो यहाँ से हम फिर से एक बार चेक कर लेते हैं, पेमेंट्स में जाते हैं और यहाँ मैंडेट्स में जाते हैं तो ये देखिए एक और हमारा बन गया है और जो ऊपर नया वाला ऊपर आ जाता है। यहाँ देख रहे होंगे ना, आज की तारीख है तेरह दिसंबर 2022 और समय देख रहे होंगे छः बज के दो मिनट हो रहा है, यानी कि अभी हम लोगों ने इसको देखे छः बज के नौ मिनट हो रहा है, तो अभी हम लोगों ने क्रिएट किया है। तो ये इसको हम लोगों ने पूरा प्रोसेस कर दिया है, तभी ये प्रोसेसिंग दिखा रहा है। अब आगे क्या होगा हम उसको भी वीडियो बना करके आप लोगों के साथ में शेयर करेंगे और आगे आपको ये भी बताएंगे इस तरीके से आप मैंडेट को लिंक कर सकते हैं अपनी एग्जिस्टिंग SIP से। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए कि कोई भी फंड है, यहाँ पर हम चूज़ करते हैं, मान लीजिए ICICI Nifty index fund, ठीक है, ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, एग्जाम्पल के लिए हम लोग ले रहे हैं। तो यहाँ पे जैसे SIP पे हम जा रहे हैं तो यहाँ पर जो मैंडेट का एक ऑप्शन देखिए यहाँ पर मिल रहा है, पहले ये हमें नहीं मिलता था, तो अभी यहाँ पर नन दिखा रहा है। जैसे कि यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो अभी कुछ नहीं है, जब हमारा एक्टिवेट हो जाएगा तो यहाँ पर वो ऑप्शन शो करने लगेगा। तो इसको हमें चूज़ कर लेना है SIP के लिए। तब इस कंडीशन में जब उसको हम चूज़ कर लेंगे तब जो पैसा कटना होगा SIP का जो अमाउंट कटना होगा, जिस डेट को कटना होगा, वो डायरेक्ट हमारे बैंक अकाउंट से कट जाया करेगा। तो बस यही एक अपडेट था जो कि इस वीडियो के माध्यम से मुझे आप लोगों के साथ में शेयर करना था। तो जिन लोगों का ये सवाल था कि कब आएगा, कब Zerodha का emandate वाला ऑप्शन आएगा, बाकी ब्रोकर्स दे रहे हैं, तो अब देख लीजिए, अब इन्होंने भी लागू कर दिया है और मेरे ख्याल से ये तीन या चार दिन हो रहे हैं। ट्विटर पे मैंने इसको देखा था और जब मैंने इसको कॉइन को अपडेट किया तब ये ऑप्शन मिला था। तो अगर आपका zerodha Coin का जो ऐप है वो अपडेट नहीं होगा तब ये ऑप्शन आपको शो नहीं करेगा। तो आप इस ऑप्शन के लिए अपने जो कॉइन का मोबाइल ऐप है उसको अपडेट कर लीजिएगा, तभी आपको ये ऑप्शन दिखाई पड़ेगा। तो आगे जो भी अपडेट रहेंगे emandate से संबंधित, आगे मैं आपको उसके बारे में भी जानकारी देता रहूँगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।